आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question में हमसे पूछा गया है कि Carl Woese का कंट्रीब्यूशन क्या है क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिजम्स में। तो हमें पता है हमारे जितने भी बायोडाइवर्सिटी है, यानी कि जितने भी ऑर्गेनिजम्स हमारे वर्ल्ड में हैं, उन सभी को हम जिससे कि हम उन्हें आसानी से स्टडी कर सके। और इसमें साइंटिस्ट Carl Woese का एक बहुत बड़ा योगदान है। और वो क्या है, इन्होंने बेसिकली हमारे जो बैक्टीरिया हैं उनको क्लासीफाई करा था दो सब डिविजन्स में। किन में? एक तो होता है हमारा you bacteria और एक है हमारा आर्की बैक्टीरिया। तो देखिए, you bacteria होते हैं ट्रू बैक्टीरिया, यानी कि जो एडवांस्ड बैक्टीरियाज हैं उनमें ये रखा जाता है। और आर्की बैक्टीरिया में आर्की का मतलब है यहाँ प्रिमिटिव। तो देखिए, ये जो आर्की बैक्टीरिया है ये हमें काफ़ी ऐसी कंडीशंस में प्राप्त होते हैं जहाँ पर कोई नॉर्मल ऑर्गेनिज्म रह नहीं सकता, यानी कि काफ़ी हॉस्टाइल एनवायरनमेंट में ये मिलते हैं। तो हॉस्टाइल एनवायरनमेंट क्या हो जाता है, मान लीजिए कोई काफ़ी ज़्यादा हाई सॉल्ट वाली कंडीशन में है तो उसको हम क्या बोलेंगे, हैलोफाइल, यानी कि जो हाई सॉल्ट वाली कंडीशन है उसमें रहने वाले ऑर्गेनिजम्स। और क्या हो सकते हैं, और हमारे होते हैं मिथेनोजन। मिथेनोजेंस जो होते हैं असल में ये मीथेन को प्रोड्यूस करने वाले ऑर्गेनिजम्स होते हैं, बैक्टीरिया होते हैं। मीथेन एक प्रकार की गैस होती है जिसका फॉर्मूला होता है सी एच फोर। तो ये हमने बात कर ली। और हमारा क्या होता है, थर्मोफाइल्स। तो थर्मो का मतलब यहाँ हीट होता है। तो जो हमारे हॉट स्प्रिंग्स होते हैं, हॉट स्प्रिंग्स यानी कि आपने देखा होगा गर्म पानी के झरने जो होते हैं, तो वहाँ पर ये थर्मोफाइल बैक्टीरिया मिलते हैं। तो ऐसे एनवायरनमेंट में बाकी कोई भी ऑर्गेनिज्म ज़िंदा नहीं रह सकता है, पर ये वहाँ पर मिलते हैं क्योंकि ये काफ़ी पुराने टाइम से ऐसे एनवायरनमेंट में रहते आए हैं। तो ये अगर इनको एज वाइज देखा जाए तो ये काफ़ी ज़्यादा पुराने होते हैं ऑर्गेनिजम्स। और you bacteria जो हैं ये इन वाले एनवायरनमेंट में तो नहीं मिलता है, पर ये इनकी ज़्यादा एडवांस्ड होते हैं। तो ये बात कर ली है हमने Carl Woese के द्वारा कंट्रीब्यूशन की। Carl Woese ने एक और चीज़ दी थी जिसे हम बोलते हैं three domain system, three domains system या फिर थ्री डोमेन्स ऑफ लाइफ। तो इन्होंने बेसिकली क्या बताया, जो हमारे आर एच विटेकर द्वारा क्लासिफिकेशन थी फाइव किंगडम वाली, उसमें इन्होंने इसके ऊपर एक और हमारी हायरार्की रख दी है जिसका नाम है डोमेन्स। तो ये डोमेन कौन-कौन से हैं? एक डोमेन है हमारा you bacteria, ठीक है? तो एक डोमेन ये हो गया, एक डोमेन हो गया इसका आर्की, यहाँ पर आर्की बैक्टीरिया आ जाते हैं और एक हमारा हो जाता है यूकैरिया। तो यूकैरिया जो है ये डोमेन में हमारे जितने भी प्रोटिस्ट, फंगाई, प्लांटी और एनिमेलिया ये सब आ जाते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे Carl Woese ने कितना बड़ा कंट्रीब्यूशन दिया है क्लासिफिकेशन को सिंप्लीफाई करने में। तो ये हो जाता है हमारे Carl Woese का कंट्रीब्यूशन। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।